हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra के और एक नए ब्लॉग में। तो आप सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के आठ बज रहे हैं और मैं यहाँ पर दिशानी को लेके बैठी हूँ। तो अभी देखिए मैं उसके Massage कर रही हूँ और पहले से ही मैंने चाय वाय पीने के बाद फिर मैं यहाँ पे दिशानी को लेके बैठी हूँ और उसकी मालिश कर रही हूँ। हालांकि मैं उसकी ज़्यादा मालिश नहीं करती हूँ, बस थोड़ा बहुत मालिश करती हूँ। तो यहाँ पर मैं उसको मालिश करने के लिए हिमालय का Massage ऑयल लिया है मैंने और उसकी मालिश कर रही हूँ। और उसको है ना मतलब मालिश करवानी अच्छी नहीं लगती है। मतलब सारे बच्चे अलग-अलग होते हैं, किसी को मालिश करवाना अच्छा लगता है तो किसी को नहीं लगता है। तो उसमें से मेरी दिशानी ऐसी है कि उसको मालिश करवाना अच्छा नहीं लगता है और इसीलिए मैं थोड़ा बहुत कर रही थी कि थोड़ा बहुत तो करना ज़रूरी है। और मैं सोच रही थी थोड़ा मालिश कर दूँ ताकि ये दोपहर को अच्छे से सो जाए। तो देखिए अभी मैं उसके हाथ का मालिश कर रही हूँ और मैं एकदम प्रोफेशनल मालिश तो मुझे करना नहीं आता है, पर हाँ थोड़ा बहुत कर लेती हूँ बच्चों का। <laughs> तो अभी अभी सीखा है मैंने भी दिशानी का मालिश करना, थोड़ा बहुत इधर उधर देख के। तो देखिए अभी पीठ का Massage कर रही हूँ और फिर पैरों के नीचे, और वो तो लेटी हुई है तो उसको मैं नहलाऊंगी भी, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा कर रही थी मालिश। और उसके ना सिर पे पता नहीं अजीब सा, जब से वो हुई है ना तब से ही मतलब सिर पे अजीब सा छाला छाला सा होता है, तो वो हर बार ही निकालना पड़ता है, मतलब हर पंद्रह दिन में निकलना पड़ निकालना पड़ता है। तो अभी थोड़ा सा उसके फेस का भी Massage कर रही थी मैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है हिमालय का बॉडी वॉश शैम्पू, तो अब उससे उसको नहला रही हूँ। पर उसको नहाना बहुत ज़्यादा पसंद है, पानी के अंदर बैठना, नहाना। तो इसको मैं बहुत रोज़ तो शैम्पू से नहीं नहलाती हूँ और रोज़ नहलाती भी नहीं हूँ, एक दिन बाद एक दिन नहलाती हूँ। अभी गर्मी के टाइम आ गया है तो अब रोज़ नहलाऊँगी। तो अभी देखिए उसके पैरों में, हाथों में मम्मी और मैं हम दोनों ही नहला रहे थे, एक जने पकड़ के, एक जने एक जने से मेरे से होता नहीं है अच्छे से, तो इसी वजह से तो उसको सिर भी मैंने धो दिया है। और वो तो बिल्कुल भी नहीं रो रही थी पानी के अंदर। तो देखिए अब नहलाना हो गया है। अब मैं इसको अच्छे से, इसका एक छोटा सा तवाल है, तो यहाँ पर देखिए मैं ये सारे हिमालय के प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ दिशानी के लिए। तो इसमें शैम्पू, क्रीम वगैरह सब कुछ है। और फिर यहाँ पे मैं फिर यहाँ पे नहलाने के बाद मैं अंदर लेके आई दिशानी को अच्छे से पोंछने के बाद, फिर उसके पूरे बॉडी में मैं बॉडी लोशन लगा रही हूँ, वो भी हिमालय का। तो अभी बॉडी लोशन देखिए लगा रही हूँ और वो है ना चुप नहीं रहती है, इसीलिए मैं निप्पल डाल के मतलब उसको सारा काम करती हूँ, नहीं तो फिर वो रोती है। तो अच्छे से मैं पीठ में भी रगड़ के पूरे बॉडी में बॉडी लोशन लगा रही हूँ। तो अब देखिए अब जाके मैं <laughs> फिर से उसके मुंह में निप्पल ही डाल रही हूँ। फिर अब जाके मैं क्रीम ले रही हूँ ताकि उसके फेस में थोड़ा सा लगाऊंगी। और तो यहाँ पे फेस में भी मैं लगा रही हूँ और उसको है ना ये क्रीम लगाती हूँ तो चुप रहती है थोड़ा बहुत, पर नाक थोड़ा सा मतलब उसका दबा के उठाने जाओ तो वो रो जाती है। तो इसी वजह से मैं ज़्यादा नहीं करती हूँ उसको। मम्मी भी मुझे बोलती है जब उसको पसंद नहीं है तो ज़्यादा मत किया कर। तो देखिए अब मैं उसके सिर में ऑयल लगा रही हूँ और सिर में मैं तेल लगाती हूँ उसका सरसों का, तो वही है सरसों का, तो सरसों का तेल लगा रही हूँ मैं सिर में। और वैसे भी ठंड के मौसम में मैं ये सारे चीज़ें यूज़ नहीं करती थी हिमालय का, मैं उसको बस सरसों के तेल से ही मालिश और सरसों के तेल ही पूरे बॉडी में लगाती थी। पर अभी गर्मी का मौसम है तो ज़्यादा चिपचिपाहट और गर्मी लगेगी उसको, इसीलिए मैं ये सारी चीज़ें यूज़ कर रही हूँ। नहीं तो फिर मैं बस जस्ट शैम्पू और साबुन ये सारी चीज़ें यूज़ करती थी, ऑयल क्रीम ये सारी चीज़ें ठंड के मौसम में मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती थी, जस्ट सरसों का तेल ही यूज़ करती थी। तो अभी उसको मैं कपड़े भी पहना दूँगी। और ये ना कपड़े पहनने के टाइम बहुत ज़्यादा रोती है क्योंकि इसका मुंह ढक जाता है इसी वजह से। तो अभी देखिए दिशानी रेडी है कपड़े वपड़े पहन के, तो मैं इसको थोड़ा सा डांस करवा रही थी। तो देखिए अब ये मैंने उसको दूध भी पिला दिया था। दूध पिलाने के बाद यहाँ पे थोड़ी सी वो झपकी ली, तो उसको मैं काला टीका लगा रही हूँ काजल का। और डर लगता है ये ना मतलब टीका वीका लगाने जाओ ना तो ये सोई होती है ना, फिर भी जाके ये उठ जाती है, तो बड़े ही सावधानी के साथ लगाना पड़ता है, नहीं तो फिर ये उठ जाती है। ये ज़्यादा गहरी नींद में बहुत कम सोती है, नहीं सोती है गहरी नींद में। देखिए यहाँ पे भी ये आधी नींद में है। तो अभी मैंने इसको सुला दिया है, फिर मैं चली गई थी नहाने, फिर नहा के आई तो थोड़ा बहुत मैं भी यहाँ पे बॉडी लोशन वगैरह लगा रही हूँ। और आप लोगों को तो पता ही है मैं ज़्यादा कुछ नहीं करती हूँ, जस्ट दिशानी का क्रीम लगा लेती हूँ फेस में और बस मेरा भी हो गया है। और मुझे ना दिशानी का हिमालय का ये क्रीम बहुत अच्छा लगता है, तो इसी वजह से मैं घर में दिशानी की ये क्रीम ही लगाती हूँ और ये अच्छा भी है मतलब। तो यहाँ पे मैंने क्रीम लगा भी लिया है और फिर जाके थोड़ा सा मतलब बालों को बना के बस हो गई हूँ मैं रेडी। सिंदूर लगा लूँगी, मैं ज़्यादा कुछ नहीं करती हूँ घर पे। और देखिए यहाँ पे मैंने लगा लिया है और अब जाके मैं रेडी हो गई हूँ। तो थोड़ा सा बिंदी भी लगा लूँगी, बस यही तो करती हूँ मैं, मतलब थोड़ा सा बिंदी लगाती हूँ और थोड़ा सा सिंदूर लगाती हूँ और हल्का सा लिपस्टिक लगाती हूँ, बस घर के लिए रेडी। तो अब जाके सारा काम हो गया है, तो मैं यहाँ पे आ गई हूँ पूजा करने। तो यहाँ पे मैं पूजा कर रही हूँ और भोलेनाथ को जल चढ़ा रही हूँ। और हमारे घर पे फूलों की तो कोई कमी है नहीं, और ये रेड फूल गुड़हल की ये बहुत ज़्यादा होती है हमारे घर पे। तो ये फूल मेरा फेवरेट भी है क्योंकि ये फूल माँ काली की फेवरेट है, इसी वजह से।
मुझे भी पसंद है बहुत ज़्यादा। और माँ काली को ये फूल चढ़ाओ तो माँ काली बहुत ज़्यादा प्रसन्न होती है। तो यहाँ पे वही सारे फूल मैं तोड़ के लाई थी। और आज ना मतलब बेलपत्र पर मैं आज तोड़ने नहीं गई थी क्योंकि बेलपत्र के नीचे बहुत सारे कीड़े हैं, इसी वजह से मैं नहीं गई थी और बस फूल से ही पूजा कर रही हूँ। तो और मेरा हाथ भी नहीं पहुँच रहा था नीचे नीचे। आजकल इस मौसम में बेलपत्र ख़राब हो जाते हैं, फट जाते हैं, कट जाते हैं, तो इसी वजह से ऊपर तक मेरी हाथ भी नहीं जा रही थी, तो मैंने तोड़ा भी नहीं और कीड़े थे इस वजह से, तो बस फूल से ही पूजा कर रही हूँ। तो जिस दिन जो मिल जाए उसी से कर लो, तो आज बस फूल से ही कर रही हूँ। तो यहाँ पे सारे भगवान को मैं मतलब टीका लगा रही थी। तो देखिए यहाँ पे हो गया है मेरा और मैं जस्ट आरती कर लूँगी और मेरा पूजा हो गया है। फिर आज थोड़ा सा मतलब धूप निकल गया था तो थोड़ा सा लेट भी हो गई थी, इसीलिए मैं सूर्यदेव को जल नहीं चढ़ाऊँगी, बस माँ तुलसी को जल चढ़ा दूँगी और बस ख़त्म पूजा।
तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग? मैं अच्छी हूँ और आप लोगों ने तो देखा ही है सारा काम हो गया है। और अभी मैं थोड़ी देर यहाँ पे बैठने के लिए आई थी, पर देखिए धूप इतनी तेज़ है। मैंने सोचा कि अब तक मतलब कर, काम कर रही थी, एक के बाद एक नहाना दो फिर जाके पूजा करना, ये सारी चीज़ें। तो मैं सोच रही थी कि खाना खाऊंगी, पर थोड़ी देर आराम से बैठ जाती हूँ, उसके बाद जाके खाना खाऊंगी। लेकिन बाहर इतनी धूप है, तो आज मम्मी ने सिंपल खाना ही बनाया है। देखिए अभी से ही पेड़ से ये बील गिरने लगा है और गिर के एकदम फूट गया है। तो ये बहुत ज़्यादा मीठा है सच में, पर हमारे घर पे कोई खाने वाला नहीं है। वही बात है, जो घर पे होता है वो चीज़ कोई नहीं खाता, तो सेम वही कंडीशन है। और अभी चलो आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। तो अभी यहाँ पे हवा तो अच्छी चल रही है, फिर भी ठंडी ठंडी हवा चल रही है, पर ज़्यादा देर नहीं बैठूंगी क्योंकि दिशानी नहीं तो उठ जाएगी, अभी सो रही है, तो मैं जल्दी जल्दी खाना खा लेती हूँ। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मम्मी ने क्या बनाया खाने में, मतलब मैंने भी नहीं देखा अच्छे से अभी तक।
तो यहाँ पर देखिए मम्मी ने आज सिंपल दाल बनाई है और करेला और आलू फ्राई किया है और मेरे लिए बनाया है पत्ता गोभी। तो बस पत्ता गोभी मेरी फेवरेट है, इस तरीके से बनाते हैं तो। और भैया को करेला पसंद है, इस वजह से मतलब मम्मी भी समझ नहीं पाती है, तो जिसको जो पसंद है वही बना देती है। तो यहाँ पे मैं अभी खाना खा लूँगी। और अभी मम्मी भी दुकान चली गई है तो दिशानी सो रही है, इसी वजह से मैं सोच रही हूँ जल्दी जल्दी खाना खा लेती हूँ, नहीं तो फिर वो उठ जाएगी और घर पे कोई भी नहीं है उसको लेने के लिए। तो इसी वजह से अभी मैं खाना खा रही हूँ और दिशानी के पास जाऊँगी, थोड़ी सी रेस्ट वेस्ट करूँगी अभी। और मतलब थक गई हूँ भागते भागते। और मुझे ना सादा सिंपल खाना ही पसंद है ज़्यादातर, तो ये सारी सब्जी बनती है तो मैं अच्छे से खा लेती हूँ, बस मुझे ज़्यादा मीट मछली ये सारी चीज़ें इतना पसंद नहीं है।
तो अब मेरा खाना खाना हो गया है, फिर मैं आ गई हूँ रूम में और यहाँ पे देखिए मेरे हाथ का इतना बुरा हाल हो रहा था, बहुत दिनों से नेल पेंट नहीं लगाया था क्योंकि ना मुझे टाइम ही नहीं मिल पाता है, दिशानी को पकड़ना पड़ता है तो नेल पेंट लगाऊँ और फिर उसको लेना पड़े, इसी वजह से फिर ख़राब हो जाएगी, वो उठ जाएगी, इस-, इसलिए मैं अभी लगा रही हूँ, वो सो रही है तो मैं लगा लूँगी नेल पेंट। तो देखिए यहाँ पे मेरा नेल पेंट लगाना हो गया है और मैं बस इस हाथ में ही लगाती हूँ, मैं दोनों हाथ में नहीं लगाती हूँ क्योंकि उस हाथ से मैं खाना वाना खाती हूँ और मुझे बहुत सारा काम भी होता है, तो इस वजह से मैं उस हाथ में, मेरे नेल्स भी ना बड़े हैं और ना ही मैं उस हाथ में नेल पेंट लगाती हूँ, तो इसी हाथ में लगाती हूँ और इस हाथ में नहीं लगाती हूँ।
तो फ्रेंड्स हाथों में नेल पेंट मैंने लगा लिया है और मैं पैरों में लगा रही थी नेल पेंट और उस बीच दिशानी उठ के देखिए ऐसे बैठी है और मतलब मेरा सोने का टाइम हो जाए तो ये उठ जाती है। मतलब मैं सारा सुबह से काम वाम करके सब चीज़ों से फ्री होके थोड़ा सा मैं नेल पेंट लगा के मैं सोच ही रही थी कि थोड़ा सा अब रेस्ट करूँगी, जितने में ये उठ गई है और अब ये नहीं सोएगी, इसको लेके घूमना पड़ेगा। अगर मैं ऐसे लेके इसको बैठी रहूँ या लेटी रहूँ तो ये हूँ हाँ हूँ हाँ करती रहेगी। जब तक इसको लेके मैं बाहर नहीं जाऊँ, नहीं घूमूँ, तब तक ये ऐसे ही करेगी क्योंकि इसका सोना तो हो गया है, अब इसको नींद नहीं आएगी, अब इसको नींद नहीं आएगी। अभी जस्ट मैंने नेल पेंट भी लगाया और दिशानी ने पोटी भी कर दिया। मतलब यही होता है मेरे साथ, इसीलिए ही मैं नहीं लगाती हूँ। मैं सोचती हूँ अभी लगाऊंगी, अभी ये कुछ करेगी, इसको पकड़ना पड़ेगा, इसी वजह से मैं नेल पेंट वगैरह सब कुछ लगाना छोड़ ही दिया है इसके वजह से। और ये देखो ये कैसे चुपचाप। तो अभी इसको मैं दूध भी पिलाऊंगी। अब उठ गई है तो थोड़ी देर घुमाऊंगी मैं टिकटिकी को, थोड़ी देर घुमाऊंगी मैं, थोड़ी देर घुमाऊंगी मैं, क्योंकि अभी पोटी ही मेरा नेल पेंट, ये देखो मेरा नेल पेंट ही खराब हो गया। मैंने सोचा कि थोड़ी देर लेटूंगी, पर देखिए ये पैर ऐसे करती रहेगी, मारती रहेगी बेड पे, और ये नहीं सोने वाली, ना मुझे सोने देगी। इससे अच्छा तो मैं उठ के कहीं चली जाती हूँ इसको लेके घूमने। हम्म। कैमरा देख के चुप है। चलो घूमू घूमू करके आते हैं, घूमू घूमू। तो फ्रेंड्स थोड़ी देर सो गई थी, फिर उठी, फिर बहुत देर तक दिशानी को लेके घूमी और अभी शाम हो गई है। तो अभी बन रही है शाम की चाय। तो मैं सोच रही हूँ कि चलो चाय के साथ पॉपकॉर्न भी बना लेती हूँ। तो अभी चाय के साथ आज पॉपकॉर्न ही बनाऊंगी। फ्रेंड्स अभी मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पे बन रही है चाय।
और यहाँ पे मैं कुकर में बनाऊंगी पॉपकॉर्न, क्योंकि हमारे घर पे पॉपकॉर्न बनाने की मशीन नहीं है, तो कुकर में भी बन जाता है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैं कैसे बना रही हूँ पॉपकॉर्न।
तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है पॉपकॉर्न का पैकेट और अब
यहाँ पे कुकर को मैंने धोया था तो हल्का सा गरम कर रही हूँ, फिर उसके अंदर डालूंगी पॉपकॉर्न। और आज किचन का हाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है, तो अभी खाना भी बनेगा और फिर जाके पूरा किचन साफ़ करूँगी। तो पहले खाना बनाएंगी मम्मी, फिर जाके पूरा किचन साफ़ करेगी। तो यहाँ पे देखिए चाय भी बन गई है।
तो यहाँ पर देखिए कुकर गर्म भी हो गया है, तो मैं पैकेट को मतलब खोल रही हूँ पॉपकॉर्न के, और उसके अंदर से और एक पैकेट निकला है, तो इसको भी थोड़ा सा खोल लूँगी और बस कुकर के अंदर पॉपकॉर्न को डाल दूँगी। ये बटर पॉपकॉर्न है शायद, और मतलब शायद क्या है ही। तो अब जाके मैं डाल के जस्ट ढक्कन नहीं लगाऊंगी कुकर का, बस ऊपर से ढक्कन रख दूंगी, पूरा ढक्कन मैं लगाती नहीं हूँ, फिर भी बन जाता है। तो देखिए यहाँ पर पॉपकॉर्न बन गया है और बहुत ही अच्छे से बन गया है। तो निकाल लूँगी कुकर से और फिर इसके अंदर डाल दूँगी। एक मसाला का पैकेट भी आया था, तो मसाले के पैकेट को भी मैं पॉपकॉर्न के ऊपर डाल दूँगी और जस्ट हिला लूँगी पॉपकॉर्न को अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है पॉपकॉर्न के मसाले को, और ये मसाला बहुत टेस्टी है, मतलब बहुत लाइट है पर बहुत टेस्टी है। तो देखिए यहाँ पर
तो देखिए यहाँ पर पॉपकॉर्न बन गया है और मसाला डालने के बाद बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लग रहा है।
तो पॉपकॉर्न और चाय लेके मैं आ गई हूँ रूम में, और अच्छे से अब पॉपकॉर्न और चाय, मतलब चाय पीऊँगी और पॉपकॉर्न <laughs> खाऊंगी। तो यहाँ पर मैं चाय पी रही हूँ और पॉपकॉर्न खा रही हूँ। थोड़ा सा पॉपकॉर्न मैंने भैया को भी दे दिया है, मतलब पूरा ही मैं नहीं खा रही हूँ। और ये पॉपकॉर्न का पैकेट दिशानी के पापा और चाचा रख के गए थे, तो मुझे मतलब मिला, तो मैंने सोचा मैं ही बना के खा लेती हूँ।
तो फ्रेंड्स चाय पीने के बाद दिशानी को फिर से दूध पिलाई हूँ और अभी दिशानी को सुलाई हूँ थोड़ा सा निप्पल डाल के दूध पिलाने के बाद। तो अभी ये सोएगी और पूरा दिन मेरा ऐसा ही जाता है, दिशानी को एक बार दूध पिलाऊँ, एक बार उठाऊँ, उसको लेके ही पूरा दिन। तो फ्रेंड्स आज का ये ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करूँगी, फिर मिलूँगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।